हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? अभी गर्मियाँ शुरू हो गई हैं तो गर्मियों में कुछ खाने का मन नहीं करता, बस मन करता है कुछ ठंडा सा मिल जाए, कुछ टेस्टी सा यमी सा कोई ड्रिंक मिल जाए। और अगर यही ड्रिंक्स के लिए हम मार्केट जाएँ, कैफ़ेज़ जाएँ, बहुत महँगी होती हैं, जबकि इनको बनाने में कुछ नहीं लगता, ना टाइम लगता है, ना इतने इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। तो इसीलिए आज मैं इनकी रेसिपीज़ लेके आई हूँ। मैं आपके साथ आज सिक्स डिफरेंट ड्रिंक्स की रेसिपीज़ शेयर करूँगी, तो आप वीडियो एंड तक देखिएगा, सारी वीडियोस पूरी पूरी देखिएगा और हमें बताइएगा कि आपकी सबसे फेवरेट ड्रिंक कौन सी थी और आपको कौन सी रेसिपी सबसे ज़्यादा पसंद आई और आप जाके बनाने वाले हैं। तो चलिए, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sunita Sharma पे। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस पे हम अच्छी अच्छी कुकिंग वीडियोस डालते हैं, रोज़ न्यू न्यू रेसिपीज़ शेयर करते हैं। तो आज सबसे पहले मैं आपको बनाने सिखाने वाली हूँ गर्मियों की शान, गर्मियों की जान, हमारा gannekajuice. अब आप कहेंगे gannekajuice यानी gannekaras, वो घर पे कैसे बनाएंगे? तो आज मैं आपको एक रेसिपी बताऊंगी, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। गर्मी में बाहर जाओ, gannekaras पियो, अच्छा बहुत लगता है, पर गर्मी बहुत है बाहर, तो बस घर में बनाएंगे सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से। सबसे पहले हम लेंगे गुड़। तो देखिए हमने गुड़ को थोड़ा बारीक काट लिया था, गुड़ लिया है। साथ में हम लेंगे पुदीना, ताकि एक रिफ्रेशिंग फ्लेवर आए और उसमें ठंडक आए। और साथ में हम लेंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक, क्योंकि ये भी एक हमारे जूस को बहुत अच्छा स्वाद देगा, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और इसमें हम डालेंगे आधा नींबू। तो इस आधे नींबू को अच्छे से निचोड़ेंगे। ये देखिए, आप नींबू दो भी डाल सकते हैं अगर आपको थोड़ा gannekaras ज़्यादा खट्टे में भी पसंद हो। और डालेंगे साथ में बर्फ़। ये देखिए हमने इसमें बर्फ़ डाली है, इससे एक अच्छा सा कलर आएगा। और थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए, ये देखिए पीसने के बाद हमारा gannekajuice घर पे बनके तैयार है। और अगर आप सोचेंगे कि ये वैसा टेस्ट नहीं करेगा, तो आपको मैं सौ प्रतिशत गारंटी देती हूँ कि बिल्कुल वैसा टेस्ट करने वाला। आप एक बार बना के देखिएगा, ये रेसिपी फॉलो करके देखिएगा। अब आप चाहें तो इसमें डायरेक्ट पानी मिला सकते हैं या पानी मिला के भी इसे एक बार चला सकते हैं। ये देखिए हमारा gannekaras बन के तैयार हो चुका है। ये थोड़ा सा हरा इसलिए आया है क्योंकि हमने खूब सारा इसमें पुदीना पत्ता डाला है, क्योंकि पुदीने पत्ते का एक फ्लेवर अच्छे से आता है। अगर आप पुदीना पत्ता थोड़ा कम डालेंगे तो इसका रंग थोड़ा हल्का हरा होगा। ये देखिए हमारा gannekaras बनके तैयार हो चुका है, एकदम हेल्दी है, एकदम फ्रेश है, दो मिनट में बनके तैयार हो गया है, गर्मी में बाहर भी नहीं जाना पड़ा। तो बस इसको अब हम ग्लास में डालेंगे। तो सबसे पहले हम अपने ग्लास में डालेंगे यहाँ पे मिंट लीव्स यानी हमारे पुदीना के पत्ते, और फिर हम अपना डालेंगे इसमें gannekaras. तो ये देखिए बस पाँच मिनट में हमारा gannekaras बनके तैयार हो चुका है।
तो ये रेसिपी बनाइएगा और पी के देखिएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा लगेगा। रंग भी बिल्कुल मार्केट जैसा आया है और स्वाद तो सौ प्रतिशत मार्केट जैसा आने वाला है। तो ये रेसिपी एक बार आप बनाइएगा, अपने फ्रेंड्स को, फैमिली को पिलाइएगा और उन्हें बताइएगा नहीं। और हमारी अब नेक्स्ट रेसिपी है हमारी दिल्ली की जान मोहब्बत का शरबत। ये बहुत फेमस है दिल्ली में और बनाना बहुत आसान है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें लेंगे आइस। यहाँ हमने आइस क्यूब्स डाले हैं और उसमें डालेंगे हम मिल्क। आप milk low fat, high fat कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें शरबत। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा चमचा शरबत का लिया है। तो ये देखिए, ये हमारा रोज़ फ्लेवर का शरबत है जो रूह अफ़ज़ा हमारा मार्केट में मिलता है, हमने उसका इस्तेमाल किया है। इसका एक बहुत ही अच्छा रोज़ी फ्लेवर आता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये पीने में। आप दिल्ली वाले हैं वो तो दिल्ली में पी सकते हैं, पर अगर आप दिल्ली से बाहर हैं तो आप ये रेसिपी घर में बनाइए, बहुत आसान है, बहुत स्वादिष्ट होती है। तो आप भी ये मोहब्बत का शरबत बनाइएगा। और लिया है हमने यहाँ पे तरबूज। तो हमने तरबूज को बारीक काटा है और हमने हो सके जितने इसके बीज निकाल दिए हैं ताकि हमारा शरबत पीते हुए मुंह में बीज ना आए। तो ये देखिए, हमने बारीक छोटे-छोटे कटे हुए तरबूज इसमें मिला दिए हैं और अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये लीजिए, हमारा मोहब्बत का शरबत भी बन के तैयार हो चुका है। अब दिल्ली में तो ये हमें 20 से 25 रुपए का ग्लास मिल जाता है, पर अगर आप कहीं बाहर पिएंगे तो बहुत महंगा मिलने वाला है दिल्ली से बाहर। अब इसमें हमने डाला है यहाँ पे पिसा हुआ चीनी। आप नॉर्मल चीनी भी डाल सकते हैं। पिसा हुआ बस इसलिए हम इस्तेमाल करते हैं तो क्योंकि ठंडी ड्रिंक है, ताकि चीनी आसानी से मिल जाए। और बस अब लेंगे एक ग्लास, उसको हम डेकोरेट करेंगे अपने शरबत से ही और उसमें अपना मोहब्बत का शरबत डालेंगे। ये देखिए, हमारा मोहब्बत का शरबत बन के तैयार हो चुका है। कितना सुंदर और उतना ही स्वादिष्ट बनने वाला है। आपको दिल्ली आने की ज़रूरत नहीं है इस गर्मी मोहब्बत का शरबत पीने के लिए, आप घर में बना सकते हैं। इस पर हमने थोड़े से भीगे हुए चिया सीड्स डाले हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। ये लीजिए, मोहब्बत का शरबत तैयार। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी के लिए। ये है हमारा ड्राई फ्रूट वाला बनाना शेक। सॉरी, मेरे को आवाज़ ख़राब हो गई थी। तो ये देखिए, हमारी बनाना शेक है। गर्मियों में बनानास बहुत आते हैं, बहुत सस्ते होते हैं, बॉडी के लिए अच्छे होते हैं, बहुत सारा उसमें हमारा विटामिन और पोटेशियम होता है। तो बस इनको भी हम गर्मियों में खूब बनाएंगे। तो यहाँ हमने इसके लिए हैं भीगे हुए बादाम, काजू, चीनी, इलायची और साथ में थोड़े से हमने कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी लिए हैं आपकी पसंद के, जैसे पिस्ता, बादाम, काजू, अखरोट, साथ में दो केले। हमने बादाम भीगे हुए इस्तेमाल किए हैं क्योंकि बादाम गर्म होते हैं, तो अगर हम इन्हें भिगो के इस्तेमाल करेंगे तो ये ठंडक पहुंचाते हैं शरीर में। तो बस अब हम एक मिक्सर में बादाम, भीगे हुए काजू, थोड़े दो से चम, दो चम्मच चीनी, इलायची और दूध डालेंगे और साथ में हमने जो दो केले लिए थे, वो दो केले काट के डालेंगे। और साथ में हम बर्फ़ भी डालेंगे। हम बर्फ़ इसलिए डाल रहे हैं यहाँ पे क्योंकि बर्फ़ से क्या होता है हमारे जो शेक्स होते हैं या हमारे जो हम कोई भी ड्रिंक बनाते हैं तो इसमें फ्रोजीनेस आती है, उसमें झाग बनते हैं, जो एक बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं इसको। तो इसीलिए हम ये ज़रूर डालेंगे। ये देखिए, अब बस इसको हम अच्छे से घुमा देंगे। और ये देखिए, हमारा बनाना शेक बन के तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, पर मेहमान है तो इसे हम सजा के खिलाएँगे, पिलाएँगे सॉरी। तो ये देखिए, हमने अपना यहाँ पे शरबत लिया है, उससे हम एक अच्छा सा डिज़ाइन बनाएँगे अपने ग्लास में। ये देखिए, इस तरीके से बस हमें थोड़ा सा शरबत डालना है और अपने ग्लास को गोल गोल घुमाना है। इससे एक बहुत सुंदर सा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल डिज़ाइन बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, मैं दोबारा दिखा रही हूँ। इसको ऐसे स्वर्ल करेंगे तो इसमें एक बहुत सुंदर सा डिज़ाइन बन के तैयार हो जाएगा। बस अब अपना इसमें हम शरबत डाल देंगे। हमारा शरबत नहीं, बनाना शेक। चाहे तो आप इसे शरबत भी कह सकते हैं, पर ये अभी हमने बनाना शेक बोला है। ये देखिए, हमारा बनाना शेक बन के तैयार हो चुका है। इस पर हम डालेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए, कितना सुंदर ये दिख रहा है। जब हम ये बनाना शेक पियेंगे तो बनाना का फ्लेवर, साथ में क्रंची नट्स और हमारे जो हमने पहले बादाम और काजू डाले तो उसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, शरीर के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। तो बस इस गर्मी ये बना के ज़रूर पीजिएगा। यह भी रेसिपी हमारी बन के तैयार हो चुकी है, हमारा बनाना शेक। अब चलते हैं दूसरी रेसिपी के लिए। ये है सबका फेवरेट, सबको पसंद आने वाला हमारा oreoshake. अब मार्केट में जाओ, oreoshake तो भाई सबसे महँगी ड्रिंक होती है, पर मुझे आज तक समझ नहीं आया कि ये इतना महँगा क्यों बिकता है और लोग क्यों ख़रीदते हैं, क्योंकि टेस्टी तो बहुत होता है पर बनाना बहुत आसान है घर में और इसमें लागत तो बहुत कम लगती है, उतनी तो बिल्कुल नहीं जितनी बाहर महँगा ये बिकता है। तो चलिए आज हम बनाएंगे oreoshake की रेसिपी भी। तो यहाँ पे हमने लिया है ओरियो, ये हमने दस रुपये वाला पैकेट लिया है और साथ में लिया है हमने कोको पाउडर, साथ में लिया है हमने चॉकलेट सिरप। ये देखिए, और बस थोड़ी सी मलाई ली है हमने और ली है घर में अपनी बर्फ़ जो होती है। तो इससे हम बनाएंगे अपना oreoshake. तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें ओरियो। तो ये देखिए, ओरियो को हम थोड़ा सा तोड़ लेंगे और अपने मिक्सर जार में डालेंगे और साथ में हम डालेंगे इसमें कोको पाउडर। तो यहाँ पे हम वन टेबलस्पून कोको पाउडर डालेंगे। ये देखिए, अगर आपको ज़्यादा कोको फ्लेवर पसंद हो तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और साथ में हम डालेंगे इसमें चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, थोड़ी सी कम डालिएगा क्योंकि हमारे बिस्किट जो है, हमारे ओरियो है, उसमें भी स्वीटनेस होती है। और बस अब इसमें हम डालेंगे अपनी क्रीम। तो ये देखिए, हमने अपनी जो घर पे हमारे दूध के ऊपर क्रीम आती है, हमने वो इस्तेमाल की है। आप चाहें तो मार्केट की फ्रेश क्रीम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और डालेंगे इसमें दूध।
और साथ में हमारा ऑलराउंडर बर्फ़, जो इसको एक बहुत अच्छा सा फ्रोदीनेस देगा, बहुत क्रीमी बनाएगा हमारे शेक को। तो बस इसमें अब डाल के बर्फ़ हम अपने इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। इसको देखो अब हम अपना मिक्स कर देंगे मिक्सर जार में चला के। ये देखिए हमारा oreoshake बन के तैयार है। इतने सस्ते में घर में बन के तैयार हो चुका है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करती हूँ इस गर्मी आप घर में ही बनाइएगा। और बस अब बाहर जैसा डेकोरेट करेंगे हम इसको। तो यहाँ पे हमने लिया है यहाँ पे अपना चॉकलेट सिरप और सेम मार्केट जैसा सुंदर बनाना है तो इसको वही हम अपना चॉकलेट सिरप लेंगे और स्वर्ल करेंगे। ये देखिए, बस बहुत आसान होती है मार्केट में जो डेकोरेशंस होते हैं, हम सोचते हैं वाओ इतना सुंदर है, कैसे किया होगा। बहुत आसान होती है, हम घर में आराम से कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं दोबारा दिखा रही हूँ। लीजिए अपना चॉकलेट सिरप, हल्का हल्का पोर करिए और अपने ग्लास को गोल गोल घुमाते रहिए। बस हमारा मार्केट जैसा, कैफ़े जैसा oreoshake बन के तैयार हो चुका है। अगर हम इसका टोटल कैलकुलेशन भी करेंगे तो ये हमारा तीस रुपये से ऊपर का नहीं बना होगा। तो इस बार ये आप घर में बनाइएगा, दो सौ ढाई सौ रुपये कैफ़े में जाएंगे, गर्मी में जाएंगे, इससे बढ़िया घर में अपना हेल्दी oreoshake ट्राई कीजिए। देखिए अब नीचे हमने थोड़ा सा एक एक ओरियो क्रश करके और डाला है, ताकि जब हम अपना oreoshake पियेंगे तो एक बहुत ही क्रंचीनेस आएगा जब हमारा ओरियो आएगा मुंह में। तो ये देखिए हमारा एकदम फ्रॉथी oreoshake बन के तैयार हो चुका है। अब जो हमने क्रीम डाली थी उसको में एक अच्छे से झाग बन चुके हैं, जो कि हम अपने oreoshake के ऊपर लगा देंगे। ये देखिए हमारा oreoshake बन के बिल्कुल तैयार है। इजी recipe, सिंपल recipe, सस्ते में घर में एक अच्छा सा समर ड्रिंक बन के तैयार हो चुका है। तो आप ये भी इस बारी समर में ज़रूर घर पे बना के देखिएगा। ये oreoshake की रेसिपी बहुत आसान है। देखिए बस ऊपर से हम थोड़ा सा ओरियो क्रश करके डाल देंगे। ये लीजिए आपका oreoshake बन के तैयार है। एंजॉय कीजिए, बच्चों को पिलाइए, आप पीजिए, मेहमान आए उनको पिलाइए, सब खुश, हम खुश, आप खुश। तो ये देखिए हमारी ये रेसिपी भी बन के तैयार है। तो चलिए अब चलते हैं हमारी एक और रेसिपी की तरफ। ये है हमारा melonshake. अब सर गर्मियों में मेलन बहुत आ रहा है, टेस्टी होता है, बॉडी के लिए अच्छा होता है, पर खा खा के बोर हो गए हैं। तो आज आपको हम मेलन केक शेक बना के दिखाएंगे। सबसे पहले हम उसके लिए लेंगे यहाँ पे मेलन और उसमें से हम उसका सेंटर हटा देंगे। जितने भी बीज हैं हम उसको देखिए इस तरीके से निकाल देंगे। आप चाहें तो हाफ डिवाइड करके भी निकाल सकते हैं। बस हमें इसमें बीजों का को अच्छे से निकाल देना है, क्योंकि हमें बीजों की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो ये देखिए हमने सारे बीज निकाल दिए हैं। ये देखिए बस इसको अब हम हाफ कट करेंगे।
ये देखिए, इसको हम काट लेंगे और जो इसका हमारा कवर है वो हमें हटा देना है। कवर की ज़रूरत नहीं है, हमें इसका छिलका अच्छे से उतार देना है। तो ये देखिए, हमने अपने लेमन्स को काट लिया है। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम आपके लिए बहुत मेहनत से वीडियोस ला रहे हैं, पर आप देखते हो, शेयर नहीं करते हो वीडियोस को, ना लाइक करते हो। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो ये देखिए, हमने इसका जो हमने इसका पल्प था वो सारा इस्तेमाल कर लेना है और हमें इसका छिलका निकाल देना है। ये देखिए, आज हमने आपके साथ छः ड्रिंक्स की रेसिपीज़ शेयर करी हैं, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताइएगा कि आपको सबसे अच्छी ड्रिंक की रेसिपी कौन सी लगी और आपकी अगर आपने पी है इनमें से कोई तो आपकी फेवरेट रेसिपी कौन सी है। तो हम आपके रिप्लाई का वेट करेंगे, हम आपकी कमेंट का वेट करेंगे। तो ये देखिए, हमने अपने मेलन को अच्छे से यहाँ पीस लिया है। हमने थोड़ा सा मेलन जो बचा के रखा था उसके हम पीसेस को काट के इसमें डाल देंगे। यहाँ पे हमने चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, तो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, आप डाइटिंग कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये ड्रिंक बहुत अच्छा है, क्योंकि मेलन में एक अपना स्वीटनेस होता है, तो उसके लिए हमें यहाँ चीनी का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं या शुगर नहीं खाते हैं तो आप इसको ज़रूर पी सकते हैं, क्योंकि ये टेस्टी सा हमारा शेक भी है और साथ में इसमें शुगर भी नहीं है। और इसे अब हम ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो ये लीजिए, हमारा melonshake भी बनके तैयार हो चुका है। इजी सिंपल यमी रेसिपी गर्मियों के लिए ठंडा सा ड्रिंक बनके तैयार हो चुका है। तो इसे भी आप इन गर्मियों में इंजॉय कीजिएगा, बना के देखिएगा, बहुत स्वादिष्ट लगता है। अगर बच्चे मेलन नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से उन्हें खिला सकते हैं, ये बहुत हाइड्रेटिंग होता है। तो चलिए अब नेक्स्ट रेसिपी देखते हैं। ये है हमारा strawberry बनाना स्मूदी। ये पर्सनली मेरा सबसे फेवरेट ड्रिंक है क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगता है और अगर आप इस वेट लॉस करना चाह रहे हैं तो इसके लिए बहुत अच्छा है। आइसक्रीम, स्मूदी, ड्रिंक सबका ही काम करेगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पे फ्रोज़न strawberry और फ्रोज़न बनाना लिए हैं। आप चाहें तो मार्केट से भी ख़रीद सकते हैं या आप नॉर्मल अपना बनाना और स्ट्रॉबेरीज़ लेके इन्हें अच्छे से धो के, अच्छे से सुखा के ओवरनाइट फ्रीज कीजिए और ये बन के तैयार हो जाएंगे फ्रोज़न। तो बस इन्हें हम एक मिक्सी जार में डाला है और हमने डाला है इसमें आधा कप दूध और इन्हें अच्छे से हमें अब मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए, अब ये ओवरनाइट हमारा फ्रोज़न था तो यहाँ पे हमने आइस का इस्तेमाल नहीं किया है सिर्फ, और दूध भी हमने सिर्फ आधा कटोरी या आप कहें आधा कप बिल्कुल थोड़ा सा डाला है। और ये देखिए हमारी स्मूदी बनके तैयार हो चुकी है। ये कितनी गाढ़ी और कितनी अच्छी बनी है।
तो अगर आप चाहें तो इसे एज अ आइसक्रीम भी खा सकते हैं, क्योंकि ये आइसक्रीम के जैसा लगता है, बहुत स्वादिष्ट लगता है। और इसमें भी हमने शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ हमारे फ्रूट्स का स्वीटनेस है और strawberry का थोड़ा सा हमारा खट्टापन है, जिस जो इसको बहुत यमी, बहुत क्रीमी और बहुत टेस्टी बनाता है। तो आप ये गर्मी में बना सकते हैं। अगर आप वेट लॉस पे हैं तो स्ट्रॉबेरीज़ बहुत अच्छी होती हैं वेट लॉस के लिए। तो आप ये ड्रिंक अपनी गर्मियों में बनाइए, इंजॉय कीजिए। अगर आपको आइसक्रीम की क्रेविंग्स हो रही है तो आप उसकी जगह ये खा सकते हैं, बिल्कुल आइसक्रीम वाला टेस्ट देती है और स्मूदी वाला भी देती है। ये देखिए हमारी बनाना strawberry स्मूदी बन के तैयार हो चुकी है। बिल्कुल पाँच मिनट भी मैं ज़्यादा कहूँगी, सिर्फ दो मिनट लगते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ इसे एक मिनट घुमाना होता है और तीस सेकेंड हम इसे डालने का लेंगे। तो दो मिनट में ये बनाना strawberry स्मूदी बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए कितनी अच्छी ये ड्रिंक बन के तैयार हुई है। तो अगर आपको आज हमारी रेसिपीज़ पसंद आई हो तो इस चैनल को लाइक कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.